दोस्तों पॉइंट्स में बात करते हैं इस वीडियो के अंदर। दोस्तों पहला जो पॉइंट है वो दोस्तों ये है कि मैंने आपको पहले एक तरीका बताया था जिसके अंदर आप लोगों को बताया था कि कैसे आप किसी भी वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं Facebook से। How to download Facebook videos, इस नाम से मैंने एक वीडियो पहले बनाई थी जिससे आप लोग किसी भी वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं F B down dot net की वेबसाइट से। दोस्तों अगर आप लोग उसको यूज करके आराम से डाउनलोड कर पा रहे हैं that's great. दोस्तों जो सेकंड पॉइंट है वो ये है कि दोस्तों आप लोग अभी भी इशू फेस कर रहे होंगे Facebook की वीडियोस को डाउनलोड करने के लिए। If in case अगर आप डाउनलोड कर रहे हैं उनको Private Group से या फिर क्लोज ग्रुप से या फिर आप किसी private account से। दोस्तों जो private account की, जो Private Group की जो वीडियोस होती हैं आप लोग उनको शेयर नहीं कर सकते या फिर आप उनके ऊपर कुछ भी नहीं कर सकते। तो दोस्तों वहां पे क्वेश्चन उठता है कि कैसे आप लोग उनको डाउनलोड करें अपने फ़ोन के अंदर। तो how to download a Facebook video from a private account या फिर how to download a Facebook video from a private group, ये दोस्तों दो, दो क्वेश्चन आपके माइंड में उठते होंगे। और दोस्तों उसी के लिए मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग वो कर सकते हैं। तो दोस्तों जो मैंने आपको दूसरा पॉइंट बताया उसका तीसरा एस्पेक्ट ये है कि जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये एक अकाउंट है जो कि बेसिकली private account है। और दोस्तों इसकी जो वीडियोस जो अपलोड हुई हैं आप लोग नीचे देख सकते हैं, यहाँ पे कोई भी शेयर का बटन आपको नहीं दिख रहा, सिर्फ और सिर्फ लाइक और कमेंट का बटन है। तो दोस्तों इस केस में अगर आप लोग F B down dot net पे जाके इस कॉपी को लिंक करके वहां पे डालेंगे भी तो भी दोस्तों वो आपकी वीडियो को डाउनलोड नहीं करेगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैंने कॉपी किया लिंक और दोस्तों मैंने यहाँ पे F B down dot net पे गया और दोस्तों यहाँ पे मैं अगर डालूंगा आपका वो वाला लिंक जो कि प्राइवेट वीडियो का लिंक है बेसिकली, तो दोस्तों यहाँ पे एक एरर ये फेंक देगा। तो दोस्तों इस केस में आप लोग क्या करें, दोस्तों इस केस में जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आ गया है the video might be private और not public, तो आप लोग इसको डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। दोस्तों फोन में अगर आपको वीडियो डाउनलोड करनी है जो कि प्राइवेट हो, उसका तरीका मेरे पास आज की डेट में है और दोस्तों उसके लिए कोई भी ऐप, कोई भी वेबसाइट की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको दोस्तों वापस अपने Facebook पे जाना है और इस पर दोस्तों आपको क्या करना है, आपको इस लिंक को कॉपी कर लेना है जो कि एक नॉर्मल स्टेप है। तो दोस्तों स्टेप वन जो कि मैंने भी आपको बताया, copy the link of the video that you want to download. ठीक है दोस्तों, उस लिंक को कॉपी करने के बाद दोस्तों आपको जाना है गूगल क्रोम पे और दोस्तों गूगल क्रोम में जाके आपको उस लिंक को पेस्ट कर देना है। ये है दोस्तों आपका सेकंड स्टेप। दोस्तों सेकंड स्टेप मैंने आपको क्या बताया, कॉपी करना है, जस्ट आपको कॉपी एंड पेस्ट करना है आपको इस लिंक को अपने गूगल क्रोम ब्राउजर में। दोस्तों थर्ड स्टेप पे बढ़ते हैं। दोस्तों जो थर्ड स्टेप है वो है आपका ऊपर जो आपका यू आर एल आ रहा होगा दोस्तों उसमें लिखा होगा m dot facebook dot com और दोस्तों m dot facebook dot com को अभी आपको चेंज करना है। दोस्तों आपको इसको चेंज करके m basic dot facebook dot com कर लेना है। तो दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, एडिट करेंगे यू आर एल को।
दोस्तों आप चाहें तो आप अपने फ़ोन के अंदर बिल्कुल साथ साथ में भी कर सकते हैं। आप इस वीडियो को पॉज कर दीजिए और इस स्टेप को परफॉर्म कर लीजिए। अगर दोस्तों आपने कर लिया है स्टेप तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। दोस्तों आप इसको एंटर करेंगे तो आपके सामने दोस्तों कुछ ऐसी वीडियो खुल जाएगी। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो Facebook का पूरा यू आर एल है, पूरा इंटरफेस है, टोटली चेंज हो गया है। पुराना पुराना सब कुछ दिख रहा होगा आपको। दोस्तों अब इसके अंदर हमें क्या करना है, हमें स्टेप फोर एग्जीक्यूट करना है। तो दोस्तों स्टेप फोर क्या है Facebook videos को डाउनलोड करने के लिए। दोस्तों स्टेप फोर के अंदर आपको यहाँ पे प्ले बटन पे क्लिक करना है। दोस्तों मैं पहले वॉइस कम कर देता हूँ, नहीं तो आपको मेरी वॉइस आएगी नहीं। तो यहाँ पे दोस्तों हमने प्ले बटन पे क्लिक किया तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एक नया यू आर एल खुलेगा और नए यू आर एल में एक वीडियो खुलेगी। तो जैसे कि दोस्तों आप लोगों ने देखा यहाँ पे एक नया यू आर एल और नई वीडियो पॉपअप में वीडियो खुल गई है। अब दोस्तों आपका फाइनल स्टेप बताते हैं to download a Facebook video from a private account और Private Group. उसके लिए दोस्तों जो फाइनल स्टेप है वो आपको यहाँ पे दोस्तों थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पे आप क्लिक करके देखेंगे तो यहाँ पे आपको दो या तीन ऑप्शन आपके मोबाइल के अकॉर्डिंग दिखेंगे, जिसमें से दोस्तों आपको एक ऑप्शन हमेशा मिलेगा जो कि है डाउनलोड का। दोस्तों आप यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपकी वीडियो जो है डाउनलोड होनी स्टार्ट हो जाएगी। दोस्तों डाउनलोड होने के बाद आप इसको चला के भी देख सकते हैं कि ये जो वीडियो है आपकी हंड्रेड परसेंट चल चुकी है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी और दोस्तों आप लोग डाउनलोड कर पाएंगे अपने किसी भी Facebook account की वीडियो को जो कि प्राइवेट हो गई। तो दोस्तों फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शब्बा खैर।